आज हम जानेंगे chromosome के बारे में। तो chromosome के बारे में मैंने बहुत पहले भी बताया है। How many chromosome are there in human body? 46। Genes वाले टॉपिक में बताया, फिनोटाइप और जीनोटाइप, जीनोटाइप के बारे में, जीनोटाइप में भी बताया। तो chromosome में क्या होता है, 40% डी एन ए होता है और 60% हिस्टोन होता है। तो एक बार रीड कर लेते हैं क्या दे रखा है। तो chromosome is a highly coiled chromatin fibre. ये क्रोमेटिन फाइबर कब फॉर्म्ड होते हैं? ये फॉर्म्ड होते हैं न्यूक्लियस से, ठीक है, इन इंटरफेस। इतना ही मैं बताऊंगा। उसके बाद एक और चीज़ है, अगर न्यूक्लियस डाई हो जाए सेल से तो सेल भी मर, will be die. तो न्यूक्लियस बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है, ओके। तो यही इसलिए वो क्रोमेटिन फाइबर से बना होता है। क्रोमेटिन फाइबर से बना है, उसके अंदर क्रोमेटिन फाइबर किससे बना है? Made up of 40% DNA और 60% क्रोमेटिन फाइबर ने chromosome बना है। Chromosome is a highly coiled, coiled हो गया है वो क्रोम, क्रोमेटिन फाइबर का, ठीक है। तो फिर उसके अंदर 40% डीएनए होता है और 60% हिस्टोन। और डीएनए एक तरह से बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होता है कि अगर किसी ऑर्गेनिज्म का 100% डीएनए मैच कर रहा है तो मतलब वो एक से, वही ऑर्गन, ऑर्गेनिज्म है, मतलब वही बंदा है, ठीक है। और कुछ अगर 20% या 40% मैच करता है, डीएनए मैचिंग होती है ना, सुना है, तो मतलब वो कोई ब्लड रिलेशन उनका है, ओके। तो कोई डाउट हो तो मुझसे पूछिए, मैं सारे डाउट आपके क्लियर करूंगा, ओके। और उसके बाद क्रोमेटिन फाइबर भी होगा, उसके बाद होमोलोगस chromosome भी होगा, जीनोटाइप और फिनोटाइप का मैंने डिफरेंस आपको पहले ही बता दिया है। और एलीज भी होगा, हेरिडिटरी भी होगा, ट्रेट भी होगा, कैरेक्टर भी होगा। Okay, so bye bye and have a nice day.